Hello friend, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ चार तरीके की namkeen snacks, जो एक ही डो तैयार करके आप उसे चार अलग अलग तरीके की नमकीन मठरी और ये है नमकीन कचौरी, मसाला काजू और सिंपल नमक पारे, ये आप एक ही डो से बना सकते हैं। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो चलिए झटपट बनाना इसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है ढाई सौ ग्राम मैदा, और ये अगर एक कटोरी से नापा जाए तो तीन कटोरी मैंने मैदा लिया है। इसमें डाला है एक चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे एक कटोरी मैंने तेल लिया है। अगर तीन कटोरी मैदा है तो एक कटोरी इसमें हम तेल डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल जो है वो बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है। अगर कम डालेंगे तो हमारी जो कचौड़ी और नमक पारे हैं वो खस्ता नहीं बनेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से काली मिर्च कुटी हुई। इससे भी जो हमारे नमक पारे हैं वो बहुत टेस्टी बनेंगे। और इसे अच्छे से मसलते हुए इसका हम आटा लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे पानी लिया है, ये पानी हल्का सा गर्म पानी लिया है, बिल्कुल ठंडा पानी नहीं लिया है। और इससे हम आटा लगा लेंगे। और ये आटा जो है हमें ना ही ज़्यादा टाइट लगाना है और ना ही ज़्यादा लूज़ लगाना है, ये मीडियम आटा लगाना है। और इसे अच्छे से गूँथ के तैयार कर देंगे। इसमें जो है आटे में दरारें नहीं होनी चाहिए। और इसे आटा लगा के और इसे रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट के बाद ये देखिए आटा थोड़ा सा सूखा सूखा सा हो गया है। तो इसे हम एक बार फिर से स्लैब पे रखें और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, जिससे कि आटे की सारी जो दरारें हैं वो ख़त्म हो जाएं और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस आटे को चार पार्ट्स में मैं डिवाइड कर लेती हूँ, क्योंकि चार तरीके के snacks हम बनाएंगे। नमक पारे, कचौरी, मट्ठी ये हम बनाएंगे, तो इसे चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। बाकी के तीन पार्ट हम रख देते हैं। सबसे पहले एक पार्ट को हम लेते हैं, इसे अच्छे से मसल के डो बनाएंगे और इसे एक बड़ी सी रोटी की शेप में बेल लेंगे। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ नमक पारे। नमक पारे बनाने के लिए जो ये हम डो को बेलेंगे तो इसे हम पतला बेलेंगे, क्योंकि नमक पारे जो होते हैं वो पतले पतले ही अच्छे लगते हैं और वो बहुत करारे बनते हैं। तो इसे इक्वल बेल लेंगे, इसके किनारे मोटे या पतले ऐसे नहीं होने चाहिए, एकदम बराबर इसको हम बेल लेंगे और चाकू से पतले पतले ऐसे करके इसकी स्लाइसेस काट लेंगे।
ये आप किसी भी शेप में काट सकते हैं, चाहे तो इक्वल शेप में काटें या फिर डायमंड, कैसे भी आप इसको काट सकते हैं और इसे अलग करके एक प्लेट में रख लेंगे। ये हमारे नमक पारे की जो शेप है ये तैयार हो गई और इसे अब एक प्लेट में, इसे हम एक कपड़े से ढक के रख देंगे। तब तक हम जो हमारा दूसरा पार्ट है आटे का उसे हम लेते हैं और इसको भी अच्छे से पहले थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, आटे को इक्वल कर लेंगे और इसकी भी एक रोटी हम बेल लेंगे। इसे भी इक्वल शेप में ही बेलेंगे, लेकिन इसे अब की बार हम थोड़ा सा मोटा बेलेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो इसमें हम काटेंगे मसाला काजू बनाएँगे। तो उसके लिए शेप काटने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक गोल ये कटर। आप चाहें तो किसी भी बोतल की कैप ऐसे ले सकते हैं। और ये बिल्कुल आ, गोल हमें नहीं काटना है, ऐसे छोटा छोटा करके इसको काजू की शेप में काटना है। सिर्फ इसकी गोलाई का यूज़ करना है जिससे कि काजू की शेप आ जाए। ये आप कोई छोटी कटोरी या छोटे गिलास से भी ऐसे आप ये काजू की शेप कट कर सकते हैं। तो ऐसे ही ये जो है इसे हम शेप काट लेंगे। और ये देखिए इसकी जो मोटाई है वो थोड़ी सी हमने मोटी रखी है, इसको ज़्यादा बारीक नहीं किया है। अब बारी आती है हमारे तीसरा snacks बनाने की। तो तीसरा snacks हम बनाएंगे mathri। ये mathri बनाने के लिए आटे को जो है एकदम गोल गोल लोई बना के हथेली पे रख के और इसको ऐसे थोड़ा सा पतला कर देंगे, ज़्यादा पतला इसे हम नहीं करेंगे। आप चाहें तो इसे हल्का सा बेलन से बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन mathri जो अगर हाथ की गोलाई से बनाई जाए तो ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और इसके बीच में हम एक फोक से छेद कर देंगे जिससे कि मठी जो है एकदम खस्ता बनेगी और अंदर तक क्रिस्पी बनेगी, अंदर से बिल्कुल पक जाएगी और ये फूलेगी नहीं पूरी के जैसे। तो ऐसे ही हम सारी मठरियों को भी तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारी जो mathri की शेप है ये भी तैयार हो गई है। तो अब चलते हैं हमारे लास्ट snacks की ओर, जो कि हम बनाएंगे namkeen कचौरी। इसके लिए आटे को अच्छे से पहले सॉफ्ट करेंगे और यहाँ पे मैंने ये लिया है नवरत्न नमकीन है ये हल्दीराम की। आप चाहें तो अपनी कोई भी फेवरेट नमकीन यहाँ पे ले सकते हैं और इसे हम मिक्सी में थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे। ये बिल्कुल दरदरा सा ही रखा है, ज़्यादा बारीक इसको मैंने नहीं किया है। और इसे निकालेंगे एक बाउल में। और यहाँ पे इसको बाइंड करने के लिए सूखी नमकीन है तो ये कचौरी में से निकलेगी, तो इसलिए मैंने इसको हल्का सा बाइंडिंग देने के लिए यहाँ पे सॉस का यूज़ किया है। ये आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, आप सूखी नमकीन भी उसमें डाल सकते हैं, लेकिन हल्का सा मैंने यहाँ पे इसमें चिली सॉस डाला है और इसको मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि हमारा जो ये है मिक्सचर जो है अच्छे से बाइंड हो जाएगा।
और अब हम आटे की लोई बना के पतली पतली सी, इसको आप चाहें तो हाथ से लोई भी बना सकते हैं या बेलन से बेल के भी इसको एक पतली सी पूरी की शेप दे के इसके अंदर ये मसाला भर देंगे। तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे इसको हाथ से ही गोल गोल किया है और इसमें अब हम थोड़ा सा नमकीन का मिक्सचर जो है ये डाल देंगे। बहुत ज़्यादा इसे नहीं भरेंगे, थोड़ा ही डालेंगे वरना तो कचौरी जो है वो फट जाएगी। और इसे अच्छे से बंद कर देंगे गुलाई देते हुए। अगर यहाँ से ये हमने इसको गुलाई दे के अच्छे से इसका जो आ, पार्ट है इसको बंद नहीं किया तो जब हम कचौरी को तलेंगे तो इसका जॉइंट जो है वो खुल जाएगा और सारी नमकीन बाहर आ जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे कचौरी का जो जॉइंट है उसको बंद करना बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही एक एक करके सारी कचौरी में हम मसाला भर लेंगे। और ये हमारी जो कचौरियों का टेक्सचर है ये भी तैयार हो गया है। तो अब हम करते हैं एक कढ़ाई में तेल गरम। तेल जो है ये मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। इसको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो हमारी जो नमकीन है वो बाहर से तो जल जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे नमक पारे लिए हैं, इनको अच्छे से डाल के और धीरे धीरे चलाते रहेंगे। इन्हें हिलाते रहना ज़रूरी है, नहीं तो एक साइड से पक जाएँगे और एक साइड से कच्चे रह जाएँगे। और ये देखिए, ये हमारे नमक पारे जो हैं ये एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हो गई हैं। और यहाँ पे ये ध्यान देने ज़रूरी है कि यहाँ पे गैस को जो है वो मैंने एकदम सिम रखा है और बीच बीच में थोड़ा सा मीडियम किया है, लेकिन फुल गैस नहीं करना है। तो ऐसे ही हम एक एक करके सारे snacks को तल लेंगे। ये नमक पारे जो बिल्कुल तैयार हो गई हैं। तो अब नेक्स्ट बारी आती है कचौरी। कचौरी जो है एकदम से बहुत ज़्यादा सारी इसमें हम नहीं डालेंगे। अगर सार ये तेल में ज़्यादा कचौरियाँ हो जाएँगी तो इसमें फटने का डर है, तो इसलिए हम थोड़ी-थोड़ी करके ही इनको तलेंगे, वरना तो कचौरियों के जो हैं जॉइंट खुल जाएँगे। लेकिन यहाँ पे इनको हिलाते हुए रहना भी ज़रूरी है, नहीं तो ये एक साइड से कच्ची रह जाएँगी। और ये देखिए, ये हमारी जो कचौरी हैं ये एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हो गई हैं और कितनी फूली फूली कचौरियाँ बनी हैं। तो अभी इसी तेल में अब हम आगे चलते हैं और इसमें जो हमारे काजू की शेप में कटे हुए थे snacks उनको हम तल लेते हैं।
एक एक करके डालेंगे, एक साथ इकट्ठे करके नहीं डालेंगे। अगर एक साथ इकट्ठे डालेंगे तो ये आपस में जुड़ जाएँगे और फिर उनको अलग करने में बहुत दिक्कत होगी। तो ये हमारे जो मसाला काजू हैं ये भी बनकर तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पे मसाला काजू जो है इसको तेल से निकालने के तुरंत बाद ही इसके ऊपर हमें क्या करना है, मसाला लगाना है। और मसाले में मैंने यहाँ पे लिया है चाट मसाला। आप चाहें तो अपनी मनपसंद यहाँ पे और भी मसाले यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ऑर्गेनो डाल सकते हैं या फिर काली मिर्च भी डाल सकते हैं, काला नमक डाल सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे इस पर सिर्फ चाट मसाला लिया है और अच्छे से लगा के इसको मिक्स कर दिया है। ये गरम गरम पे ही लगाना ज़रूरी है, नहीं तो मसाला फिर चिपकेगा नहीं। ऐसे ही हमारे जो बाकी के snacks बचे हुए हैं उन्हें हम तल लेते हैं। अब लास्ट में मठरी बची है तो हम मठरी को भी तल लेते हैं। इन्हें तलने में बस हमें यही ध्यान रखना है कि ये सिम गैस पे तलना है तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी फुल गैस पे इसे नहीं तलना है, वरना तो ये बाहर से पक जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे, तो हमारी मठरी या जो भी snacks है वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। सिम गैस पे बनाने से हमारे जो snacks हैं वो बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे सारे snacks जो हैं ये बनकर तैयार हो गई हैं। तो आप घर पे जो भी मेहमान आए उन्हें अपने हाथ से बनाए हुए ये snacks ज़रूर खिलाएं और इन्हें एक बार बनाकर आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये जो कचौरी हैं इन्हें भी आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये अंदर से कितनी खस्ता और कुरकुरी बनी है। और इन्हें आप शाम के टाइम चाय के साथ या फिर ये कभी भी आप इन्हें खा सकते हैं और बच्चे भी इन्हें खूब मज़े से खाएंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी ये recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बचाएं, बताएं। मेरी वीडियो देखने।